गुट मॉरिंग बालमित्रों, आज हम गडित, कच्छा एक की गडित में पाठ एक, पाठ एक में हम पेज नमबर दस का अध्यान करेगे, यहां देखिए, हमारे आसपास की आफुरुतिया, आफुरुतिया याने आकार, हमारे आसपास कैसे आकार हैं? अब हम यहां चित्रों के माध्यां से समझेगे, और यहां नियमों से हम करेगे, रेखा खीचते हुए, आकुरुतियों को गुलाबी और पीले बॉक्स में रखे, यहां दो बॉक्स दिये गए हैं, गुलाबी और यहां पीला बॉक्स है, तो हमें आकुरुतिया खिचनी है, यहां मिलानी है तो यहां एक बॉक्स है जो की चौरस है और यहां लूडो की गोटी है यहां चौरस है तो यहां देखिए एक लाइन खीच कर गुलावी बॉक्स में मिलाया गया है तो जो चौरस है उसे हां गुलावी बॉक्स में मिलाएगे यहां चौक है चौक को हम गुला गुलावी बॉक्स में हम मिला देगे और यहां देखिए और कुछ दिखाई दे रहा है चौरस यहां चौरस है बॉक्स से डिप्बा तो यहां जूते का डिप्बा है इससे भी हां चौरस में मिलाएगे गुलावी वाले में अब देखिए यहां पीला बॉक्स है कैसा है पीला हम पीले बॉक्स में हमें गेन दिखाई दे रही यहाँ गोल है तो हमें यहाँ गोल दिखाई देने वाले वस्तूर से हम मिलान करेगे पीले में तो चलिए यहाँ गोल गोल है तो हम मिला देगे और यहां क्या है संत्रा यहां गोल है हम मिलान करेगे अब हम यहां देखेगे टमाटर टमाटर गोल है तो हम पीले बॉक्स में मिलान करेगे डिपे में और यहां गुपारे तो हमने मिलान कर दिया यहां चौरस के मिलान और यहां हमने गोल का मिलान किया अब हम यहां आजाते हैं यहां आप देखिए रेखा खिषते हुए एक ऐसी आखुरुतियों का मिलान कीजिए हमें रेखा खिषते हुए ऐसी आखुरुतियों का मिलान करना है जो एक जैसी दिखती है तो यहां देखिए यह बॉक्स लुडो की तरह दिख रहा है तो अब यह स्टार वाला बॉक्स भी लुडो की तरह दिख रहा है तो हमने मिलान कर दिया अब चलिए और यहां चोक का बॉक्स लुडो की तरह तो हमने मिलान कर दिया अब हम देखते हैं गेन, गेन की तरह क्या क्या दिख रहा है, यहां तमाटर, और यहां, और क्या है, तुपारे, और यहां बोल, यहां सब किसकी तरह दिख रहे हैं, गेन की तरह, तो हमने मिलान किया, गोल का मिलान हमने गोल से किया, और चोरस का मिलान हमने चोरस से किया, तो चलिए, यहां हमारा वीडियो समाथ होता है, धन्यवाद.